गूगल AdSense में ads.txt को फिक्स कैसे करें। दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर या फिर गूगल पर सर्च कर रहे हैं how to fix ad dot T S T in Google AdSense account, तो इस video को पूरा देखें, क्योंकि आज की video में हम बताने वाले हैं गूगल AdSense के ads.txt को कैसे फिक्स करें। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ earning at risk, you need to fix some ad dot T S T files issue to avoid impact to your revenue. तो ये मैसेज जो शो हो रहा है इसको आपको हाइड करना होगा। कैसे हाइड होगा ये, ये जो फिक्स नाउ ऑप्शन दिया हुआ यहाँ पर फिक्स नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिख रहा है कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखेगा। तो अब आपको यहाँ पर आने के बाद क्या करना है ads.txt को फिक्स करने के लिए, इसी के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो देख सकते हैं ये वाला जो पेज ओपन हो रहा है, अगर आप AdSense को लॉगिन करेंगे और AdSense डैशबोर्ड में आने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर होम लिखा हुआ, एड्स लिखा हुआ और यहाँ पर साइट लिखा हुआ है। आप यहाँ पर साइट पर क्लिक करेंगे तो भी आप इसी पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद अगर आप देखेंगे तो जो भी आपकी साइट होगी यहाँ पर आपको शो होगी। यहाँ पर मैंने एक ही AdSense अकाउंट में तीन website को ऐड किया हुआ है, इसलिए यहाँ पर आपको तीन website लिंक यहाँ पर शो हो रहा है। लेकिन यहाँ पर देखेंगे तो इस वाली website पर हमारे ads.txt status जो है यहाँ पर not found शो हो रहा है। तो हमको क्या करना है, इस website के लिए ads.txt status जो not found शो हो रहा है इसको हम फिक्स करेंगे। तो सबसे पहले ads.txt जो है हम wordpress के लिए फिक्स करेंगे, उसके बाद हम blogger के लिए भी देखेंगे। तो wordpress में आप दो तरह से ads.txt को फिक्स कर सकते हैं, लेकिन कैसे चलिए आपको बता दें। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, होस्टिंगर में लॉगिन करेंगे, क्योंकि हमारी जो website है होस्टिंगर पर होस्ट है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम होस्टिंगर के डैशबोर्ड में चलते हैं। तो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैंने होस्टिंगर को पहले से लॉगिन किया हुआ है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक होस्टिंग है बिजनेस वेब होस्टिंग, और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारी website ऐड है। यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे ये वाली जो website है इन हिंदी लाइव डॉट कॉम, इसी website पर हमारा जो ads.txt status जो है not found हो रहा है, तो हम इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। अब इस पर ads.txt को फिक्स करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे स्क्रॉल करके नीचे, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर फाइल्स का ऑप्शन है, तो आपको फाइल्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर फाइल मैनेजर जो लिखा हुआ आपको फाइल मैनेजर पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर स्क्रॉल करके ऊपर आएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आपको दिखेगा access file of in Hindi live dot com. तो यहाँ पर आपकी जो भी website का नाम होगा आपको यहाँ पर शो करेगा। तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करें एक नया विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एक फाइल है पब्लिक एच टी एम एल। तो अब आपको क्या करना है, इस folder public H T M L folder को ओपन कर लेना। तो डबल क्लिक करेंगे आप, तो डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ न्यू फाइल, तो आपको न्यू फाइल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही न्यू फाइल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इनपुट बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर फाइल नेम देना है, तो हमको ads.txt को फिक्स करना है ना, तो हम यहाँ पर फाइल नेम देंगे ads dot T S T हम यहाँ पर लिखेंगे एड डॉट टी एस टी। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्रिएट पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको इनपुट बॉक्स शो होगा। अब यहाँ पर आपको एड डॉट टी एस टी जो फाइल कोड है उसको यहाँ पर देना होगा। तो आप फिर से आ जाएंगे यहाँ पर AdSense अकाउंट में, और AdSense अकाउंट में आने के बाद यहाँ पर देखेंगे इस वाली website का हमको क्या करना है, ad dot T S T status को फिक्स करना है। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है Google dot com publication number और डायरेक्ट नंबर। तो आपको क्या करना है, इस कोड को कॉपी कर लेना। तो यहाँ पर कॉपी का ऑप्शन दिया हुआ है, आप यहाँ पर क्लिक करके इसको कॉपी कर लेंगे। और कॉपी करने के बाद आप आ जाएंगे फिर से यहाँ पर, और यहाँ पर आने के बाद जो ads.txt file हमने बनाया था इसके अंदर कंट्रोल प्लस भी से आप इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर कोड दिखेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो सेव का ऑप्शन दिख रहा है आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सेव पर क्लिक करेंगे ये सेव हो जाएगा। उसके बाद अब आ जाएंगे आप AdSense अकाउंट में और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ चेक फॉर अपडेट। तो आप चेक फॉर अपडेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ads.txt जो हमारा इशू था फिक्स हो जाएगा। चलिए हम आपको दिखा देते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर AdSense को ओपन कर लेते हैं। पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर हमारा ऑप्शन जो है यहाँ पर not found शो हो रहा है। अब हम क्या कहते हैं, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर चेक फॉर अपडेट पर हम क्लिक करते हैं। देखिए हम क्लिक कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ads.txt को यहाँ पर फाइंड कर रहा है और देखिए यहाँ पर फाउंड हो चुका है। यहाँ पर लिख कर आ चुका ads.txt found, good news we found your ads.txt file and able to show ad soon. तो इस तरह से हमने ads.txt found को फाइल मैनेजर में जाकर हमने फिक्स कर लिया। आप या तो इस तरीके से फिक्स करेंगे या तो plugin के माध्यम से फिक्स करेंगे। आप दोनों में से कोई भी एक तरीका यूज कर सकते हैं। अगर आपको फाइल मैनेजर में जाकर ads.txt को फिक्स नहीं करना है, यानी wordpress के एडमिन पैनल में जाकर plugin के माध्यम से ads.txt को फिक्स करना चाहते हैं तो इस video को आगे देख सकते हैं, या फिर आप blogger हैं तो भी आप इस video को देख सकते हैं, क्योंकि आगे हम blogger वालों को भी बताने वाले हैं कि blogger डॉट कॉम के लिए कि blogger डॉट कॉम के लिए ads.txt कैसे फिक्स करें। तो चलिए अब हम चलते हैं wordpress के एडमिन पैनल में ads.txt को फिक्स करने के लिए। तो इसके लिए हम फिर से हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर हम होस्टिंगर में आएंगे और होस्टिंगर में आने के बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर wordpress पर क्लिक कर लेते हैं और ओवरव्यू पर क्लिक कर लेते हैं। तो हम इसके एडमिन पैनल में आ जाएंगे। तो एडमिन पैनल में अभी ये रिडायरेक्ट हो रहा है तो थोड़ा वेट कर लेते हैं यहाँ पर। तो एडमिन पैनल में आने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो plugin का ऑप्शन दिख रहा है आपको यहाँ पर plugin पर क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हो ऐड न्यू plugin का, तो आप ऐड न्यू plugin पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च plugin जो लिखा हुआ है यहाँ पर लिख देना ऐड टी एस टी, यहाँ पर आप लिख देंगे ऐड टी एस टी।
जैसे ही आप ads T S T search करेंगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सर्चिंग हो रहा है, तो थोड़ा वेट करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो रहा है और स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ ads.txt manager. तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल नाउ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ये इंस्टॉलेशन हो रहा है, तो थोड़ा वेट करते हैं हम। अभी ये इंस्टॉल हो चुका, अब इसको आप एक्टिव कर लें। और तो देखिए अभी हमारा जो ads.txt manager plugin था यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। और एक्टिव होने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो सेटिंग ऑप्शन दिख रहा है आपको यहाँ पर आ जाना है जाना और सेटिंग पर जब कर्सर ले जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आ चुका है ads.txt। तो आप यहाँ पर ads.txt पर क्लिक करेंगे, लेकिन जस्ट इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया ऐप ads.txt। तो आपको इस वाले ऑप्शन में नहीं आना, आपको इसी वाले ऑप्शन में आना है ads.txt पर। तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। जो आपने AdSense से ads.txt file को कॉपी किया था यानी कोड को कॉपी किया था, यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। हम यहाँ पर कंट्रोल प्लस we से पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेव चेंज पर क्लिक कर देना है। सेव चेंज पर क्लिक करने के बाद फिर से आप यहाँ पर आएंगे AdSense में और यहाँ पर क्या करेंगे, इसको हम ओके कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर ads.txt हमारा फाउंड हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर चेक पर अपडेट पर क्लिक करके ads.txt को हम फिक्स करेंगे, लेकिन हमने फाइल मैनेजर से ads.txt को पहले ही फिक्स कर लिया, तो यहाँ पर आपको एरर शो नहीं होगा। यहाँ पर हमारा ads.txt पहले ही फिक्स हो चुका है। इस तरह से आप wordpress के लिए ads.txt को दो तरीके से फिक्स कर सकते हैं, पहला फाइल मैनेजर में जाकर या फिर wordpress के plugin का यूज करके। अब हम बात कर लेते हैं blogger के लिए कि blogger डॉट कॉम में हम ads.txt को कैसे फिक्स करेंगे। तो इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपको blogger में आ जाना होगा। तो blogger के डैशबोर्ड में हम चलते हैं, तो यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पर blogger है, तो हम इसको क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। पहले ही मैंने लॉगिन किया था blogger को, तो इसलिए यहाँ पर सीधे हमारा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ पर जो सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर कंट्रोल प्लस या प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर इनपुट बॉक्स ओपन हो चुका है। कैसे आया ये input box, control plus F, आप कीबोर्ड दाबेंगे कंट्रोल प्लस एफ तो आपको यहाँ पर इनपुट बॉक्स शो होगा। तो आप यहाँ पर क्या टाइप करेंगे, यहाँ पर आप टाइप करेंगे एड्स। आप यहाँ पर टाइप करेंगे एड्स तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ चुका है मोनेटाइजेशन और यहाँ पर लिखा हुआ enable custom ad dot T S T. तो आपको यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन है इसको ऑन कर देना है। जैसे अगर आप पहली बार इसको ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरह से होगा जैसा कि अभी आपको दिख रहा है। तो आपको सबसे पहले इसको ऑन कर देना है और ऑन करने के बाद यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हो कस्टम ads.txt आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर कंट्रोल प्लस we से जो आपने ads.txt Adsense से कॉपी किया था ये वाला कोड यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेव कर देना है। सेव करने के बाद यहाँ पर blogger में आपका काम खत्म हो जाता है। अब आपको AdSense अकाउंट में आ जाना है और AdSense अकाउंट में आने के बाद आपको यहाँ पर इन हिंदी लाइव पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर चेक फॉर अपडेट पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपका ads.txt found यहाँ पर शो हो जाएगा, यानी आपने ads.txt को सक्सेसफुली यहाँ पर फिक्स कर लिया है।
तो इस तरह से आप blogger के लिए या फिर wordpress के लिए ads.txt issue को फिक्स कर सकते हैं। अब हम क्या कहते हैं, यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देते हैं और ओके पर क्लिक करने के बाद अगर हम यहाँ पर क्लिक करके इसको हटा देते हैं और हटाने के बाद देखिए यहाँ पर अनित एड्रेस लिखा हुआ है, अभी ये गायब नहीं हुआ। तो ये कैसे गायब होगा, तो आपको बता दें इसको गायब होने में समय लगेगा, क्योंकि ये AdSense की तरफ से नोटिफिकेशन है और इसको रिमूव करने के लिए कोई भी AdSense ऑप्शन नहीं देता है। जब आप इसको फिक्स कर लेते हैं ads.txt issue को, AdSense जो है ऑटोमेटिक एक दिन से दो दिन के अंदर आपका ये जो नोटिफिकेशन है यहाँ से हटा देता है। इस तरह से आप गूगल AdSense में ads.txt issue को या फिर स्टेटस को बहुत ही आसानी से फिक्स कर सकते हैं। तो आज की video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.